Hi guys, कैसे हैं आप सब। Welcome to howtoindia YouTube channel. दोस्तों आज के video में हम बात करेंगे bankers के न्यू DA के बारे में। जैसा कि आप सब जानते हैं, बैंक में चार बार DA रिवाइज होता है। ये कम भी हो सकता है और बढ़ भी सकता है। बैंक में फरवरी में, मई में, अगस्त में और नवंबर में DA रिवाइज होता है। जैसा कि आप सब जानते हैं, नवंबर में भी DA रिवाइज हुआ था, अगला DA फरवरी में रिवाइज होना है। आज के इस video में हम जानेंगे कि bankers का DA कितना बढ़ेगा फरवरी मंथ में। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, video अच्छा लगे तो video को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों चलिए देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो bankers का DA वो consumer price index for industrial worker के जो डेटा आता है उसके हिसाब से बढ़ता है या घटता है। तो हम सबसे पहले CPIIW की वेबसाइट पे जाके डेटा देख लेते हैं, देख लेते हैं। दोस्तों अक्टूबर मंथ के लिए जो डेटा आया है वो 124.9 है, नवंबर में 125.7 है, दिसंबर मंथ का नहीं आया है, ये डेटा एक महीने लेट आता है, यानी दिसंबर का जनवरी 31 में आएगा, एक महीना लेट, ठीक है। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं अक्टूबर में 124.9 है, नवंबर में 125.7 है और दिसंबर में अगर इसी स्पीड से बढ़ा तो हम मान लेंगे कि 126.5 होता है, ठीक है, क्योंकि एक्सपेक्टेड है तो हम लोग ये देखेंगे कितना बढ़ सकता है। तो अब करना क्या होता है, इन सारे फिगर्स को प्लस करके 3 से डिवाइड करना है, यानी कि इनका एवरेज निकालना है। तो एवरेज इसका आएगा 125.70। एवरेज निकालने के बाद हम इसको जो बेस ईयर हैं उनमें सब में कन्वर्ट करते हुए, जैसा कि आप सब देख सकते हैं ये बेस ईयर है, अब इनसे मल्टीप्लिकेशन करना होता है। तो 125.70 को 2.88, 4.93 और 4.63 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई करने के बाद जो फिगर आएगा 8263.34, ठीक है, ये आपके पास फिगर आया। अब क्या करना है, इसको 8263.34 को सब्ट्रैक्ट करना है 6352 से। ये क्यों? क्योंकि जो 11th बाइपार्टाइट सेटलमेंट है उसमें वो उसमें इतना ही DA मर्ज हो गया था जाके आपके बेसिक पे में, यानी जब आप 8263 में से 6352 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 1911.34 आएगा, ठीक है। तो हम 0.34 को अभी हटा देते हैं, पूरा फिगर लेके चलते हैं 1911 को। अब हमें क्या करना है, 1911 को 4 से डिवाइड करना है, ठीक है। 4 से हम लोग इसलिए डिवाइड करेंगे ताकि हमें स्लैब्स पता चल सके, नंबर ऑफ स्लैब में हम पता कर सके कि कितनी स्लैब बढ़ा है। तो 1911 को जब आप 4 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 477.75 स्लैब्स। ये आ गई आपके पास स्लैब। अब आपको इसको परसेंटेज में चेंज करना है, तो परसेंटेज में चेंज करने के लिए क्या है, अकॉर्डिंग टू 11 बाइपार्टाइट सेटलमेंट आपको 0.07 से मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा, क्योंकि एक स्लैब 0.07 के बराबर है। तो 0.07 से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा जो आपका न्यू DA है वो निकल के 33.49% के आसपास। तो लगभग आप ये देखिए 33.44% के आसपास, तो लगभग ये देखिए कि 3.06% का लगभग ग्रोथ होगा आपके न्यू DA में। अभी कितना चल रहा है 30.38% और नया कितना हो जाएगा 33.44%। तो ये आपका DA हुआ, नया DA जो कि बढ़ के आपको मिलना है। I hope दोस्तों ये video आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर ये video अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।